Hello everyone, welcome back to my channel cook with Kafiya. तो कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही टेस्टी सोयाबीन के कटलेट की रेसिपी। जो लोग नॉनवेज खाना पसंद नहीं करते या किसी का नॉनवेज खाने का मन नहीं होता तो वो भी इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। ये बेस्ट रेसिपी है उनके लिए और बहुत ही टेस्टी और क्रंची बन के तैयार होती है। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर जो है मैंने सोयाबीन ले रखी है, इसको जो है मैंने पानी में भिगो के रख दिया था। गर्म पानी में इसको भिगो दिया था मैंने पंद्रह से दस मिनट के लिए और ये जो है बहुत अच्छे से फूल चुकी है और बहुत ज़्यादा जो है नरम हो गई है और इसका साइज़ भी एकदम जितनी मैंने भिगोई थी उससे ज़्यादा डबल हो गया है ये। तो अब जो है मैं इसको अच्छे से ग्राइंड कर लूँगी। तो इसको जो है मैं मिक्सी के जार में डाल दूँगी और इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेना है। ज़्यादा नहीं डालें, थोड़े थोड़े से डाल के इसको ग्राइंड करना है जब ये अच्छे से ग्राइंड हो पाएगी। अब देखिए मैंने इसको जो है अच्छे से पीस लिया है और ये एकदम जो बारीक कीमा सा हो जाता है ऐसे भी हो चुकी है, बिल्कुल बहुत अच्छे से ये ग्राइंड हो चुकी है। अब मैं इसमें कुछ वेजिटेबल ऐड करूँगी। तो मैं ऐड कर रही हूँ इसमें सबसे पहले प्याज, इसको जो है मैंने बारीक काट रखा है। फिर मैं इसमें ऐड कर दूँगी हरी मिर्ची, तीन से चार मैंने हरी मिर्ची यहाँ पर इसको भी मैंने बारीक बारीक काट लिया है। और मैं ऐड कर दूँगी इसमें गाजर। अगर आपको कोई और सी वेजेस भी ऐड करनी है आप वो भी इसमें ऐड कर सकते हैं। फिर मैं इसमें ऐड कर दूँगी उबले हुए आलू। मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के आलू उबाल लिए थे और इनको भी मैं इसमें ऐड कर दूँगी। और इनको जो है एकदम बारीक करके मैंने स्मैश कर लिया है। अब आलू को डालने के बाद जो है इसको अच्छे से इसमें ही मिक्स कर दूंगी ताकि ये जो है सारा अच्छा से इसमें मिक्स हो जाए। आलू से जो है इसकी बाइंडिंग अच्छी हो जाएगी और इसका टेस्ट भी अच्छा आएगा। अगर आप आलू डालना स्किप करना चाहते हैं तो स्किप भी कर सकते हैं इसको। आप इसकी जगह थोड़ा सा बेसन इसमें ऐड कर सकते हैं। फिर मैं इसमें ऐड कर दूंगी मसाले। तो यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ चाट मसाला। दो चम्मच मैं इसमें चाट मसाला ऐड करूँगी तभी अच्छे चटपटे बन पाएंगे। फिर मैं इसमें आधा चम्मच ऐड करूँगी धनिया पाउडर। तो ये सिर्फ थोड़ा सा ऐड करना है, ज़्यादा ऐड नहीं करना। एक चम्मच मैं इसमें ऐड कर दूंगी लाल मिर्ची पाउडर। लाल मिर्ची जो है आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी इसमें ऐड कर सकते हैं, जितना आपको तीखा खाना पसंद हो, क्योंकि मैंने इसमें हरी मिर्ची भी ऐड करी है तो उसके हिसाब से मैं डाल रही हूँ। आधा चम्मच मैंने इसमें हल्दी ऐड कर दी है, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा। और टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पर हम नमक ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर जो है मैं वन टीस्पून नमक ऐड कर रही हूँ, आप जो है अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रख लें। आधा चम्मच मैंने ऐड किया है इसमें अमचूर पाउडर और एक चम्मच मैं इसमें अजवाइन ऐड कर रही हूँ। इसको अच्छे से क्रश करके डालेंगे, इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है ऐसे डालने से, अगर क्रश करके डालेंगे तो। अब मैंने इसमें सारे मसाले डाल दिए हैं, अब इनको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो आप जो है यहाँ पर जितना आपको बनाना हो उसके हिसाब से आप इसमें मसाले ऐड कर सकते हैं और आलू और वेजीज भी। इसमें मैं जितनी क्वांटिटी बना रही हूँ तकरीबन इसमें दस से बारह कटलेट आसानी से बन जाएंगे, इसलिए मैं इतना बना रही हूँ। अगर आपको ज़्यादा बनाना है, कम बनाना है, उसके हिसाब से आप सामान ले सकते हैं इसमें। अब देखिए मैंने सारे मसालों को जो है अच्छे से यहाँ पर मिक्स कर दिया है।
बस ऐसे ही आपको ही मिक्स कर लेना है। बहुत आसानी से ये कटलेट बन जाते हैं और आप अगर इसको एक बार बनाएंगे तो आप नॉनवेज खाना भूल जाएंगे। इसी के कटलेट हमेशा बनाया करेंगे, इतने टेस्टी बन के तैयार होते हैं और खाने में बहुत ही मज़े के लगते हैं और बहुत ही सस्ते भी पड़ जाते हैं, नॉनवेज से तो कई ज़्यादा। अब देखिए यहाँ पर जो है मैंने ये अच्छे से बना लिया है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ हरा धनिया। इससे जो है टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है और देखने में बहुत अच्छे लगते हैं। तो ये मैंने कट करके ऐड कर दिया है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ अरारोट पाउडर। इससे जो है इसकी बाइंडिंग अच्छी हो जाएगी और बहुत क्रंची बन जाएंगे इसकी वजह से। तो मैं इसमें तीन से चार चम्मच ये पाउडर ऐड कर दूंगी और आप जो है दो तीन चम्मच ऐड करने के बाद मिक्स करके देख लें, अगर थोड़ा सा सही नहीं बनना तो और इसमें ऐड कर दें। तो यहाँ पर इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी अब ये दोनों चीज़ें ऐड करके। अब देखिए मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया और यहाँ पर आप देख सकते हैं अरारोट डालने से कितनी अच्छी ये शेप एकदम से बन रही है इसकी। तो बस आपको भी इतना थिक रखना है ताकि ये शेप जो है आसानी से बन जाए। मैं आपको बना के दिखा रही हूँ। अब मैंने एक प्लेट ले ली है, इसमें मैं डालूंगी दो से तीन चम्मच मैदा और मैदा डाल के पानी में घोल के इसकी एक स्लरी तैयार कर लूँगी। तो थोड़ा पानी ऐड करना है हमें और इसकी बना लेनी है स्लरी अच्छे से, थोड़ी गाढ़ी ही रखनी है इसका टेक्सचर। तो अभी ये थोड़ी सी गाढ़ी लग रही है, मैं थोड़ा सा और पानी इसमें ऐड कर दूंगी और इसको ऐसे हमें ब्लेंड करना है ताकि इसमें कोई लम्स ना हो। तो इसको थोड़ा थोड़ा पानी डाल के ऐसे ही हम कर लेंगे। और देख सकते हैं आप यहाँ पर कितना स्मूथ और अच्छा टेक्सचर हो गया है इसका। अब मैंने यहाँ पर ले ली है सेवइयों का पाउडर। इसको जो है मैंने मिक्सर ग्राइंडर में ग्राइंड कर लिया है सेवइयों को। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप ब्रेड क्रम्स यूज़ कर सकते हैं इसमें। अब मैं आपको देखिए बनाना बताती हूँ किस तरीके से हम बनाएंगे इसको। थोड़ा सा मैं हाथों पे तेल लगा लूँगी और फिर इसकी शेप दूंगी। अच्छे से जो है उंगलियों के बीच में भी तेल लगा लेना है क्योंकि फिर ये जो है जो मसाला होता है वो घुसने लगता है। अब देखिए मैं इसको ऐसे ही शेप दे लूँगी। आप चाहें तो कोई सी भी इसकी शेप दे सकते हैं जो भी आपको पसंद हो। मैं यहाँ पर अपनी मर्ज़ी की कोई सी भी शेप दे रही हूँ, आप गोल चकोर कोई सी भी इसमें दे सकते हैं। तो मैं यहाँ पर कटलेट वाली शेप दे रही हूँ इसको। अब मैंने देखिए यहाँ पर सारे इसी तरीके से तैयार कर लिए हैं। और अब मैं बताती हूँ आपको आगे क्या करना है। जो मैंने स्लरी बनाई थी मैदे की, इसको कटलेट को इसमें डिप करूँगी और इसकी जो है अच्छे से कोट कर दूंगी इसको सेवइयों से, जो मैंने सेवइयों का पाउडर बना रखा है। ये जो मैदे की स्लरी है मैंने इसलिए तैयार करी थी कि इसमें जो है कोटिंग करने में आसानी हो जाती है अगर इसको तैयार करके रख लेते हैं तो। फिर देखिए मैंने यहाँ पर इसको अच्छे से कोट कर लिया है। मैं इसको अच्छे से दबा लूँगी ताकि जो हमने ये कोटिंग करी है ये छूटे ना कहीं से भी। तो इसको अच्छे से ऐसे ही प्रेस करके दबा लेना है। अगर आप ये कटलेट बनाकर स्टोर करना चाहते हैं रमज़ान के लिए तो आप इसको जो है बिल्कुल भी इसे कोटिंग ना करें, ना मैदे की स्लरी लगाएं। इसको ऐसे सिंपल जैसे मैंने बना लिए हैं इनको ऐसे ही फ्रिज में रख दें और फ्रिज में रखने के बाद जब इनमें बर्फ़ जम जाए तो इसको एक जिपलॉक बैग में डाल के रख दें। फिर जो है ये आपके अच्छे से स्टोर हो जाएंगे, ख़राब नहीं होंगे बिल्कुल भी और काफ़ी दिन तक चल जाएंगे। और अगर आप इसको रिस्टोर करके रख लेंगे तो आपको रोज़े में जो है ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, आप इसको निकाल के फ्राई भी कर सकते हैं। तो लेकिन मैं यहाँ पर स्टोर नहीं कर रही, आपको फ्राई करके दिखा रही हूँ। तो देखिए यहाँ पर तेल गर्म हुआ हुआ है और मैं इसमें सारे कटलेट एक एक करके डाल दूंगी। तेल को जो है मैंने पहले हाई आंच पे गर्म कर रखा था, फिर मैंने आंच जो है मीडियम टू लो कर दी है और इनको जो है अच्छे से सेक लूँगी। अगर आप इसको हाई मीडियम आंच पे सेकेंगे तो ये एकदम से बहुत जल्दी सेक जाएंगे और अंदर तक नहीं पक पाएंगे अच्छे से। तो इसको जो है लो मीडियम फ्लेम पे सेकें, अच्छे से अंदर तक पकेंगे और बहुत क्रिस्पी हो जाएंगे ये।
तो ये एक साइड से जो है अच्छे से सिक गए हैं, मैं इसको दूसरे साइड टर्न कर दूंगी और इनको जो है दूसरे साइड की तरफ से भी अच्छे से सेक लूँगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत अच्छा इनमें कलर आ रहा है, बहुत अच्छे से सिक जाएंगे। अब जो है मैं सारे कटलेट को निकाल रही हूँ, क्योंकि आप देख सकते हैं इनका जो कलर है अच्छे से यहाँ पर गोल्डन सा हो गया है। ज़्यादा डार्क नहीं करना हमें कलर को, फिर ये खाने में अच्छे नहीं लगेंगे। बस हल्का सा गोल्डन ही रखना है, जैसे यहाँ पर कलर आया है इसका। इसका तेल अच्छे से स्क्वीज कर लेंगे और इसको जो है निकाल लेंगे। और रेडी हो चुके हैं हमारे सोयाबीन के कटलेट। बहुत ही टेस्टी लगते हैं, कोई कह ही नहीं सकता है कि ये वेज कटलेट है, नॉन वेज ही बताएंगे सब इनको जब टेस्ट करेंगे एक बार। और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं ये। तो आप भी एक बार इस कटलेट की रेसिपी को ट्राई करें। रमज़ान आ रहे हैं, इफ्तार में इसको बना के ज़रूर ट्राई करें। और मैंने आपको स्टोर करने का तरीका ही बता दिया है, आप इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं। अच्छी लगी है रेसिपी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं आपको ये रेसिपी कैसे लगी। मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू रेसिपीज़ के साथ। Thanks for watching this video.